अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज बनाते हैं macaroni pasta. सुबह का नाश्ता हो या शाम में हल्की फुल्की भूख, बच्चों को बहुत पसंद आने वाला ये नाश्ता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। चलिए बनाते हैं। ये मैंने लिया है सौ ग्राम सूजी पास्ता। आप चाहें तो वीट पास्ता भी ले लें, बच्चों के लिए तो वीट पास्ता ही सही रहेगा। ये बहुत से शेप में आता है, सिर्फ शेप अलग होते हैं, टेस्ट नहीं। इस तरह से आप कोई सा भी शेप ले लें। एक पतीले में मैंने एक लीटर पानी उबलने के लिए रख दिया है ताकि हम इसमें macaroni को अच्छे से पका सकें। इसमें डालती हूँ एक टेबलस्पून ऑयल ताकि एक दूसरे से चिपक न जाएं। अब डालते हैं हाफ टेबलस्पून नमक। पानी में नमक डाल के उबालने से मैक्रोनीज अच्छे से tasty बन जाएंगे। अब हमारे पानी को उबाल आ चुका है। इसमें डालते हैं हंड्रेड ग्राम macaroni. अब इसको कम से कम दो से चार मिनट तक अच्छे से उबालें जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। देखिए अब हमारे इस macaroni pasta को अच्छे से उबाल आ चुका है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, अब इस पर कट लगा के देखते हैं, ये अच्छे से हमारे पास्ता पक चुका है। अब ओवर कुक ना हो जाए इसलिए हम इसको फ़ौरन स्टेन कर लेते हैं। एक स्टेनर की मदद से हम इसको छान लेते हैं। अब जब इसको छान लें तो फ़ौरन इसमें ये ओवर कुक ना हो जाए इसलिए ठंडे पानी से, नॉर्मल पानी से इसको अच्छे से धो लें। मैं इसको नॉर्मल पानी से धो लेती हूँ। इस तरह से इसका स्टार्च भी निकल जाएगा और ये ठंडे भी हो जाएंगे। अगर आप ऐसे रखेंगे तो फिर इस जब सॉस में पकाएंगे तो फटने लग जाएंगे, इसलिए मैंने इसको अभी से नॉर्मल पानी से धो लिया। इसमें डालती हूँ एक टेबलस्पून ऑयल। अभी इस ऑयल को डाल के इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अगर इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो फिर ये एक दूसरे से चिपक जाएंगे। आप चाहें तो फ़ैन के नीचे भी इसको रख सकते हैं। अब एक कढ़ाई मैंने गरम कर ली है। इसमें डाला है मैंने एक चम्मच रिफाइंड ऑयल और एक चम्मच घी। घी डालने से इसकी टेस्ट अच्छी बढ़ जाती है। अब इसमें हमारा ये तेल और घी गर्म हो चुका है तो इसमें मैं ये मोटा मोटा कुटा हुआ लहसुन डाल रही हूँ। आप चाहें तो बारीक कट करके भी डाल सकते हैं, इसको ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाना है। अब ये अच्छे से हमारे लहसुन को मैं थोड़े से भून लेती हूँ। देखिए इस तरह से भूनने के बाद अब इसमें मैं ये कद्दूकस करके रखा हुआ अदरक डाल रही हूँ। आप भी कद्दूकस करके डालें, पेस्ट ना बनाएं। ये दो हरी मिर्च मैंने बारीक काट ली हैं। अगर आप बच्चे तीखा नहीं पसंद करते तो आप इसको स्किप कर दें, क्योंकि बाद में और इसमें हम मसाले यूज़ करने वाले हैं। अब इसमें मैं डालती हूँ एक बारीक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज।
इसको भी अच्छे से पका लें। इसको हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ हमें इसे पका लेना है ताकि हमारा जो सॉस है ये ग्रेवी टाइप बन जाए। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये हरी शिमला मिर्च। मेरे पास हरी शिमला मिर्च अवेलेबल थी तो मैंने डाला है। आपको जो वेजिटेबल पसंद है वो आप डाल सकते हैं। अगर आपको आपके बच्चे वेजिटेबल पसंद नहीं करते तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें डालने से इसकी टेस्ट बहुत अच्छी आएगी। अब मेरे पास कुछ मटर थे, इसको भी मैंने छील के इसमें डाल दिया है। आप चाहे तो गाजर भी यूज़ करें, जो भी बच्चे आपकी सब्ज़ी पसंद करते हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, इसको थोड़ा सा क्रंची ही रखना है। अब मैं एक बड़ा टमाटर पेस्ट कर ली हूँ मैंने, आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं। मुझे तो सिर्फ इसका अच्छा सा एक फ़ाइन पेस्ट की तरह एक सॉस बनाना है ताकि सारे मैक्रोनीज को अच्छे से लग जाए। अब इसमें मैंने डाला हाफ टेबल स्पून नमक। नमक पहले भी हमने डाला हुआ है तो मसाले के हिसाब से ही नमक डालें। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें डालती हूँ मायोनीज़, जो एगलेस मायोनीज़ मैंने लिया है ये इसमें मैं एक बड़ा चम्मच ऐड कर लेती हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इसको स्किप भी कर दें। ये डालने से क्या होता है तो इसमें क्रीमी टेक्सचर आता है, जिससे हमारे पास्ता का टेक्सचर बहुत ही अच्छा लगेगा। अब देखिए इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ कप पानी, ताकि इसका हमें एक सॉस तैयार करना है। आप देख सकते हैं मायोनीज़ की वजह से ये एक white sauce की तरह दिखने लगा है। इसे अच्छे से पका लेते हैं। चम्मच को इस तरह से हिलाते हुए ही पकाएं, नहीं तो ये नीचे लगने लग जाएगा। अब इस तरह से इसको अच्छे से पकने के बाद हम इसमें ऐड करते हैं हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से इसका कलर बहुत ही अच्छा खिल कर आएगा। इस तरह से इसको चम्मच हिलाते हुए ही पकाते रहें, नहीं तो ये नीचे लगने लगेगा। इस तरह से इसको अच्छे से चलाते रहें। देखिए अभी हमारे सॉस अच्छे से पक चुका है, सॉस रेडी है। इसमें अब ऐड करते हैं ये उबाल के रखे हुए macaroni pasta. आप देख सकते हैं कितने खिले खिले हैं। इसमें हमने तेल डाला हुआ था तो एक दूसरे से चिपके नहीं हैं ये, और ना ही ओवर कुक हुए हैं। अब इसको इस तरह से मिला लीजिए। आप देख सकते हैं ये अच्छे से कोट हो चुका है। ये सारे macaroni पर ये हमारा सॉस अच्छे से कोट हो चुका है। इसी तरह से इसको अब इसी तरह से चम्मच को चलाते ही रहें जब तक ये पूरी तरह से मिक्स ना हो जाए।
देखिए अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें डालते हैं हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। मैं तोड़ के डाल रही हूँ, आप इसको बारीक काट कर डाल सकते हैं। इस तरह से हरा धनिया डाल दें। फिर इसमें अगर आपके पास होल चीज़ है तो आप उसको क्रश करके डालें। मेरे पास ये स्लाइस अवेलेबल है तो मैं इसको ऐसे कट करके डालती हूँ। अगर ऐसे पूरा स्लाइस रख दूँगी तो अच्छे से मेल्ट नहीं होगा। इसको मैं छोटे छोटे पीसेस में कट करके डाल रही हूँ। इस तरह से इसको सारे स्लाइस को कट करके डाल दें। अब इसमें डालते हैं चुटकी भर चीनी। चीनी से इसमें थोड़ी सी मिठास आ जाएगी और भी ये चटपटा लगने लगेगा। अब दो मिनट के लिए इसको ढककर पकाते हैं। इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। दो मिनट के बाद निकाल कर देखिए। देखिए ये हमारा चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब इसको मिला लेते हैं। सारे पास्ते को अच्छे से हिला लेते हैं ताकि ये चीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है, कलर भी उतना ही अच्छा है और ये जो मटर और शिमला मिर्च की वजह से ये बहुत ही अच्छा लगता है। अभी हमारा पास्ता रेडी है, इसको एक बर्तन में सर्व कर लेते हैं। आप इसे ज़रूर बना के ट्राई करें, इसकी टेस्ट इतनी अच्छी बनेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। ये बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी। मैं इसे शेज़वान चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ, आप चाहे तो ऐसे ही सर्व कर दें। अब इस पर मैं डालती हूँ थोड़ा सा टमाटो केचप। इससे तो ये बच्चे बहुत पसंद करते हैं। टमाटो केचप डाल के अगर आप बच्चों को सर्व करेंगे तो बहुत ही खुशी के साथ ये बच्चे खा लेंगे। देखते हैं, हम्म, माशाल्लाह बहुत ही इसकी, इसकी टेस्ट इतनी अच्छी बनी है, मैं बता नहीं सकती। आप भी इसे ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कैसी बनी है। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हों तो एक लाइक एक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी। चलिए अगले वीडियो तक के लिए लेती हूँ रुखसत। अल्लाह हाफिज़।